तो दोस्तों, जिस तरह बारिश ज़्यादा होने से लोग भीग जाते हैं और ज़्यादातर परेशान हो जाते हैं, तो उसी तरह इस बार IBPS PO के एग्जामिनर ने इतने टफ क्वेश्चन पूछे कि बहुत से कैंडिडेट्स इस हसीन मौसम में भी आप कह सकते हो पसीने से भीग गए। तो बात करते हैं IBPS PO examination की। तो अब सबसे पहले मैं बात करता हूं कि कितने सेक्शन यहाँ पे पूछे गए थे। तो यहाँ पे बेसिकली तीन सेक्शन पूछे गए थे, इंग्लिश, रीजनिंग एंड क्वांट का, ठीक है। और एग्जामिनेशन का लेवल की बात करूँ तो आप कह सकते हो इंग्लिश का जो का जो लेवल था that was easy to moderate, but reasoning में क्या हुआ है, रीजनिंग में मॉडरेट टू हाई लेवल देखने को मिला है। कुछ शिफ्ट में तो बहुत हार्ड लेवल की आपने देखा होगा पजल्स आई थी। क्वांट में easily 20 to 25 question doable थे, तो क्वांट का लेवल मैंने मॉडरेट रखा है। ओवरऑल एग्जाम को I would like to say कि ये एग्जाम का जो लेवल था it was moderate, ठीक है। चलिए अभी आ जाते हैं कितने क्वेश्चन पूछे गए थे टोटल आपसे, किस तरह से पूछे गए थे। तो सबसे पहले बात करते हैं इंग्लिश लैंग्वेज से। तो इंग्लिश लैंग्वेज पे बात करने से पहले यही कहूँगा, अगर चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना और वीडियो अच्छी लगती है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना। आप वीडियो देख लेते हैं बट लाइक नहीं करते हैं, that really demotivates us. बस आपका एक एक लाइक हमारा मोटिवेशन बढ़ा देता है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर सकते हैं। जितने भी आपके ग्रुप्स हैं, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, वहाँ पे आप वीडियो को शेयर कर सकते हैं। टेलीग्राम पे अभी तक नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम पे जल्दी से सर्च कर लीजिए at the rate street study two four seven, तो ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में भी मैं टेलीग्राम चैनल का लिंक शेयर कर दूंगा, तो आप वहाँ से भी क्लिक करके डायरेक्टली टेलीग्राम चैनल पर आ सकते हैं। चलिए बात करते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की, ठीक है। तो इसके अलावा वर्ड स्वैप के क्वेश्चन थे, एरर डिटेक्शन के, पैरा जंबल के, वर्ड यूजेज के और मिसलेनियस, ठीक है। तो, तो टोटल क्वेश्चन थे यहाँ पे थर्टी, ठीक है। तो इंग्लिश के थे यहाँ पे थर्टी क्वेश्चन। अब बात करते हैं रीजनिंग और क्वांट की। तो क्वांट की बात करते हैं सबसे पहले, तो क्वांट के 35 क्वेश्चन थे। तो यहाँ पे 20 टू 25 क्वेश्चन जो भी कैंडिडेट्स की फीडबैक फीडबैक आई है तो उनके अकॉर्डिंग वो इजीली डुएबल थे। तो बात करते हैं सबसे पहले यहाँ पे टेबुलर डीआई की। इसके अलावा आप देखते हैं बार ग्राफ डीआई भी पूछी गई कुछ शिफ्ट्स में, कैसलेट डीआई, इसके अलावा क्वाड्रेटिक के भी कुछ क्वेश्चन थे या फिर अप्रोक्सीमेशन एंड अर्थमेटिक के। तो टोटल क्वेश्चन थे यहाँ पे थर्टी फाइव मैथमेटिक्स के, ठीक है, जिसको क्वांट भी बोला जाता है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड भी बोला जाता है। तो अलग अलग कैंडिडेट्स को अलग अलग लैंग्वेज से बुलाते हैं, but I would like to say कि ये ही इनका बेसिकली नाम है। तो एंड में मैं बात करूंगा कितनी कट ऑफ जा सकती है, उससे पहले एक बार नजर मार लेते हैं फटाफट से रीजनिंग के ऊपर। तो रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग में पूछे गए थे पैरेलल रो सिटिंग अरेंजमेंट। इसके अलावा आप देख सकते हैं floor based puzzle, month and date puzzle, मतलब कि पजल ने तो यार पेपर में बिल्कुल ही स्टूडेंट्स को पजल कर दिया था, ठीक है। एग्जामिनर ने भी ऐसे ऐसे पजल बनाए थे कि स्टूडेंट बिल्कुल हिल ही गए थे पेपर देख के, और इतने अच्छे मौसम में भी पसीना पड़ रहा था। Month and date based puzzle, ठीक है, uncertain linear seating arrangement, sequence वाले थे, ठीक है। इसके अलावा इनइक्वालिटी, चाइनीज कोडिंग डिकोडिंग, ठीक है, चाइनीज कोडिंग डिकोडिंग भी चाइना वाले भी छोड़ नहीं रहे हैं यहाँ पे, ब्लड रिलेशन, मीनिंगफुल वर्ड। इसके अलावा आप देखते हैं नंबर बेस्ड। इस तरह से टोटल 35 क्वेश्चन थे रीजनिंग के, 35 क्वांट के और 30 क्वेश्चन थे इंग्लिश के, तो टोटल 100 क्वेश्चन थे। अभी बात करते हैं फटाफट से कि कित, कितना गुड अटेम्प्ट्स रहेगा यहाँ पे। तो डिफरेंट कैंडिडेट्स की डिफरेंट फीडबैक के अकॉर्डिंग मैं बात करूँ तो बहुत से कैंडिडेट्स ने यहाँ पे इंग्लिश में अच्छा स्कोर किया है। स्कोर का मतलब है अटेम्प्ट अच्छे करें, ठीक है। तो 24 टू 26 वाले मुझे ईजिली जो कैंडिडेट्स मेहनत कर रहे हैं उन्होंने बताया कि सर 24 टू 26 हर बच्चे ने यहाँ पे क्वेश्चन किए हैं। बट मैं यही कहूँगा, भगवान के आगे यही दुआ करूँगा कि उनकी एक्यूरेसी ज़बरदस्त रहनी चाहिए। अगर कोई बच्चा, कोई स्टूडेंट 24 क्वेश्चन यहाँ पे हिट करके आया तो उसके 24 के 24 क्वेश्चन ठीक हो जाने चाहिए और उसके नॉर्मलाइजेशन होकर मार्क्स भी 24 प्लस ही बनने चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं रीजनिंग की। तो यहाँ पे कुछ शिफ्ट्स में आपने देखा होगा टफ क्वेश्चन आ गए थे, टफ क्वेश्चन नहीं थे, एक्चुअली पजल टफ आ गए थे, तो जिसके कारण रीजनिंग यहाँ पे वेरी हो चुकी है। ठीक है, बात करूँ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बहुत से कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने 20 से 25 के बीच में इजीली यहाँ पे क्वेश्चन किए हैं, इजीली डूएबल क्वेश्चन थे। अब गेम्स यहाँ पे सारी अटकेगी रीजनिंग की। ठीक है, जिन शिफ्ट्स में थोड़ी सी रीजनिंग ईजी देखने को मिलेगी तो हायर प्रोबेबिलिटी रहेगी वहाँ से कैंडिडेट्स के यहाँ पे सिलेक्शन होने की। तो रीजनिंग के ऊपर आप कह सकते हो यहाँ पे घूम फिर के फिरकी अटक गई है। अभी देखना होगा ये फिरकी को किस तरह से आप यहाँ पे या फिर एग्जामिनर किस तरह से या फिर स्टूडेंट किस तरह से इसको सॉर्ट आउट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, जो मैंने आपके सामने गुड अटैम्प्ट शेयर कर दी हैं, अगर आप इस लेवल में आ रहे हो तो I would like to say good attempts. तो इसके अलावा अगर ओवरऑल बात करूँ तो 70 प्लस में यही कहूँगा, अगर आप अटेम्प्ट्स कर पा रहे हो तो गुड अटैम्प्ट है। ठीक है, तो अभी एग्जामिनेशन की कट ऑफ क्या रह सकती है, तो मैं कट ऑफ की बात करूँ तो मैं कट ऑफ के लिए यही कहूँगा, अगर आप 55 प्लस मार्क्स लेके आ रहे हैं, क्योंकि एग्जामिनेशन का लेवल हर शिफ्ट में चेंज हुआ है, ठीक है, तो मेन यहाँ पे रीजनिंग ही यहाँ पे आप कह सकते हो बिल्कुल सरप्राइज कर गई है। रीजनिंग ने तो बिल्कुल आप कह सकते हो डार्क हॉर्स बन के निकली है। ठीक है, तो अगर आपके रीजनिंग में अच्छे खासे मार्क्स बन रहे हैं, उसके बाद आपके मैथ और इंग्लिश में भी अच्छे खासे मार्क्स बने हैं, तो मैं इजीली कहूँगा आपके यहाँ पे सिलेक्शन रहेंगे, मेन्स में जाने के चांसेस रहेंगे। बट कट ऑफ के लिए आपको 55 प्लस यहाँ पे मेरे हिसाब से आपके मार्क्स होने चाहिए ईजिली, तभी आप यहाँ पे क्वालिफाई कर पाएंगे मेंस के लिए। बाकी देखेंगे यार जिस तरह से भी जो कट ऑफ आएगी वो किस तरह से रहेगी, बट अगर आप 55 प्लस मार्क्स लेके आ रहे हैं तो I would like to say कि आप एक गुड जोन में हो। ठीक है, जो एग्जैक्ट कट ऑफ रहेगी वो तो आपको एग्जामिनेशन का रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगी। सो हाई आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो please smash on the like and subscribe button. बहुत जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।